ओम शांति। आज आपका चौंतीसवां दिन इस वरदान का बहुत ही महत्वपूर्ण वरदान है आज का। और आज परमपिता परमात्मा हमें बताते हैं कि जब मैं आकर के इस धरती पर सारा राज अपने बच्चों को समझाता हूँ कि ये ड्रामा बना कैसे है, इसमें सारे क्या गुप्त राज छुपे हैं, किसी की मृत्यु होना, किसी पंथ की उद्घाटना होना, किसी पंथ का खत्म होना, किसी धर्म की स्थापना होना, किसी धर्म का खत्म होना, ये जो युद्ध हो रहे हैं <clears throat> महाविश्व युद्ध, world war one, world war two, ये सारी चीज़ों के जो राज हैं, परमात्मा जब आके बताते हैं कि ये ड्रामा कैसे शुरू हुआ था, कौन सी आत्माएँ थीं जो कि इस धरती पर थी उस समय, और वो सारी आत्माएं अब कहाँ हैं पुनर्जन्म लेकर के। जब ये सारी चीज़ें जब पता चल जाती हैं, सारा जब ड्रामा समझ आना शुरू होता है, तो आप समझो एक बात कि अगर आपको पता है कि भूतकाल में क्या हुआ, अब भी वर्तमान काल में क्या होना है <clears throat> और भविष्य काल में क्या होने वाला है, तो एक तरीके से एक सारा टेस्ट पेपर आपके सामने खुल गया है कि ये टेस्ट पेपर में कल ये परीक्षा आने वाली है। तो उस अनुसार परमात्मा कहते हैं जब मैंने तुम्हें टेस्ट पेपर ही दे दिया इस दुनिया का कि भविष्य में ये सारी चीज़ें घटनाएं होने वाली हैं, तो उसके बाद में वो टेस्ट पेपर पास करना ना करना किसके ऊपर है, क्वेश्चन पेपर लीक हो चुका है। तो इसी के साथ में आज हम इस वरदान को आगे लेके जाते हैं और गहराई से समझते हैं इसको। आश्चर्यजनक दृश्य देखते हुए, है ना, आश्चर्य होता है ये कैसे हो गया, मैं तो ऐसा कभी सोचा नहीं था। या किसी व्यक्ति के बारे में कि इस व्यक्ति ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मैं तो कभी इसके साथ कुछ बुरा किया नहीं था। तो ये सब सारी बातें जो हैं, ये सारे जो दृश्य हैं, उसको देखते हुए पहाड़ को राई बनाने वाले साक्षी दृष्टा भवा। सो आश्चर्यजनक दृश्य देखते हुए पहाड़ को राई बनाने वाले साक्षी दृष्टा भवा। तो परमात्मा कहते हैं संपन्न बनने में अनेक नए नए व आश्चर्यजनक दृश्य सामने आएंगे, है ना। संपन्न बनना मतलब सारे गुणों के साथ में भरपूर बनना। तो वो सारे गुण कौन से हैं? सहन करने की शक्ति होगी आपकी, मधुरता की शक्ति होगी, और साथ ही साथ आपकी जो गुण जो हमारे अंदर परमात्मा ने जो भरे थे स्टार्टिंग में, जिनको हमने खो दिया और हम विकार में जाने शुरू हुए, तो परमात्मा हमें याद दिलाते हैं कि सारे जितने भी दृश्य आते हैं वो हमें सिखाने के लिए आते हैं, फिर से गुणों को अपनाने के लिए आते हैं, ताकि हम सारे परीक्षाओं को देखते हुए, परीक्षाओं से जाते हुए अपने गुणों को ना भूलें। क्योंकि कल का वरदान अगर आपको याद है कि लास्ट के समय में हमें समय नहीं मिलने वाला है ये सारी प्रैक्टिस करने के लिए। तो परमात्मा कहते हैं संपन्न बनने में अनेक नए नए व आश्चर्यजनक दृश्य सामने आएंगे।
लेकिन वह दृश्य साक्षी दृष्टा बनावें, हिलाए नहीं। मतलब कि हमें अगर टेस्ट पेपर लीक हो चुका है तो हमें पता है कि कोई आकर के हमसे पिछले जन्मों के कर्मों का हिसाब किताब या बदला लेगा तो कुछ ना कुछ हमारे साथ करेगा, चाहे वो धन से हो, चाहे संबंध से हो, चाहे वो सेहत से हो, तो सारे हिसाब किताब आने हैं। हमने जो नहीं सोचा है वह भी होना है भविष्य में आगे जाकर के। अचानक से एक्सीडेंट हो गया ना, अचानक से किसी की मृत्यु हो गई परिवार में, अचानक से वो दोस्त बिछड़ गया हमसे, अचानक से दृश्य में देखते हुए हमारे संबंधियों में कुछ फूट आ गई या हमारा रिलेशनशिप बिगड़ गया, हस्बैंड वाइफ के बीच में कोई प्रॉब्लम आ गई। ये सारी चीज़ें, ये दृश्य है, ये पेपर आने वाले हैं। परमात्मा कहते हैं ये हिलाए नहीं आपको, क्योंकि मैंने आपको बता दिया ये सारा राज क्यों हो रहा है, इसका गहन रहस्य क्या है। साक्षी दृष्टा के स्थिति की सीट पर बैठकर देखना व निर्णय करने से बहुत मजा आता है। आप सोचो आप डिटैच हो जाओ, आप किसी की मूवी देख रहे हो, आप डिटैच होकर जब मूवी देख रहे हो तो आप बता पाते हो इसको ऐसा नहीं करना चाहिए था, इसको ऐसे करना था तो ये सॉल्व हो जाता, या ये सिचुएशन में अगर ये रिप्लाई दिया होता तो ये परिस्थिति ना आती। तो परमात्मा हमें भी कह रहे हैं कि अपनी जो मूवी है, अपना जो दृश्य चल रहा है इस ड्रामा में, उसको भी साक्षी होकर के देखो। तो साक्षी दृष्टा के स्थिति की सीट पर बैठकर देखने व निर्णय करने से बहुत मजा आता है, क्योंकि उस समय हम फीलिंग में नहीं आते, क्यों, क्या, कैसे, कहाँ क्वेश्चन। ये सब शक्तियां तभी आ पाती हैं जब आप मेडिटेशन करते हो। आप साक्षी तभी हो पाओगे जब आप ज्ञान लेंगे और इस मेडिटेशन को सीखेंगे जा करके। ये साक्षीपन का क्या है, थर्ड पार्टी होकर के अपने रोल को, अपने स्वयं के रोल को देखना, अपना जो ड्रामा में जो पार्ट चल रहा है, बोलते हैं ना किस्मत फिक्स्ड है, वो फिक्स किस्मत को साक्षी होकर के देखना और फिर निर्णय लेना। भय नहीं लगता उस समय। क्या होता है, भय नहीं लगता उस समय। जैसे कि अनेक बार देखी हुई सीन फिर से देख रहे हैं। तो आपने जो मूवी जो चल रही है, परमात्मा ने कहा है कि ये रील बनी बनाई है, आत्मा तो अविनाशी है, तो उसके अंदर जो पार्ट है कर्मों का वो भी अविनाशी है। तो ये बनी बनाई बन रही है, चल रही है, इसको कोई चेंज नहीं कर सकता। तो जैसे कि अनेक बार देखी हुई सीन फिर से देख रहे हैं तो कैसा फील होगा वही चीज़ अगर आपने फिर से देखी है, कोई मूवी फिर से देखी तो आपको पता है नेक्स्ट क्या होने वाला है, नेक्स्ट क्या होने वाला है, नेक्स्ट क्या होने वाला है। एंड सत्य की हमेशा विजय होती है, ये भी आपको पता है। तो वह राजयुक्त, ये राज पता है उनको, तो वह राजयुक्त, वैसी आत्मा क्या होंगी, राजयुक्त, योग युक्त। योग किससे? परमात्मा से जुड़ा रहेगा कि मेरे को अब ये परिस्थिति आई है तो इस परिस्थिति में ऐसे कर्म करने हैं जो हमने पुराने बुरे कर्म किए उनको मेरे को सुधारना है, तो योग युक्त रहेंगे। उनको राज समझ आ गया, ये मेरे लिए परीक्षा है, मुझे अब चेंज होना है। वह राजयुक्त योग युक्त बन वायुमंडल को डबल लाइट बनाएंगे। बाकी सब हलचल में आए हैं, सारे घबराए हुए हैं, लेकिन आप कैसे हो? आप बिल्कुल हल्के हो, बिकॉज आपको पता है परमात्मा से योग जुड़ा है। परमात्मा ने कहा है कि ये ड्रामा बना बनाया रिपीट हो रहा है, तो आप हमेशा विजय रतन आत्मा हो, तो आप जीत करके ही बाहर आओगे।
उन्हें पहाड़ समान पेपर भी, याद है वो वरदान जिसमें हमने कहा था पेपर है ये सारे हमारे लिए, उन्हें पहाड़ समान पेपर भी राई के समान अनुभव होंगे। छोटी सी राई होती है ना, मस्टर्ड सीड, तो वैसा समझ आएगा। अब वो पहाड़ जो होगा उसको आप राई बना दोगे, बाकी सब बोलेंगे जो राई को क्या कर रहे होंगे, पहाड़ बना रहे होंगे, अरे क्या हो गया, क्यों हो गया, कैसे हो गया। लेकिन आप ब्राह्मण आत्मा है जिन्होंने ज्ञान दिया है, जो कि योग युक्त है, जो परमात्मा से मेडिटेशन में जुड़े रहते हैं, वह हलचल में नहीं आएंगे, वो औरों को भी सहयोग दे पाएंगे, औरों को भी सहारा दे पाएंगे। तो इसी वरदान के साथ में आप इसको रिवाइज करिए, बहुत गहरी बातें हैं। ओम शांति।